सब्सक्राइब की वेबसाइट पर एक नोटिस आया है जो की सेकंड डिवी से रिलेटेड है जिसमें के एडिशनल डॉकुमेंट वेरिपिकेशन पार्ट टू के डिगरी लेवल फाइब के लिए है चलिए इस नोटिस को डाउनलोड करते हैं देखते किते के इंडिडेट्स क गरब से पब्लिश किया गया है इसमें एंटी पीसी के लिए जो है एडिशनल डॉकुमेंट वेरिपिकेशन पार्ट टू जो की के टेगरी 3,4,5,6 लेवल 5 में इनके लिए जो पब्लिश किया गया है इसमें टोटल 109 कंडिडेट्स का जो है इसमें डीवी के लिए बुला इसमें टाइम रहेगा इसके बाद जो है 35 कंडिडेट्स का इसके बाद अठ्थे इस तारिक को एक बजे जो है 34 कंडिडेट्स का रिपोर्टिंग रहेगा और जो है इनका दाबब मैंचन अटिडेट्स के डाउनलोड जो है अपका 24 मार्च से आप यहां पर अपने अपिकेट्स के साथ दो-दो फोटोगोपी के सेट होने चाहिए जिसके इसके अलावा आपके तीन फोटोग्राप्स होने चाहिए जो कि तीन मैने से ज्यादा पुराने नहीं होने चाहिए तीन तीन मतलब 6 फोटोग्राप्स लेकिन मिनिमम आप 10 फोटोग्राप्स लेकर जाना क्योंकि काम आएंगे यह इसके अलबा आपको अपर पॉर्शन ऑफ एकॉल लेटर दाने सीबीटी वन का सीबीटी टू का और सीबी टी एसटी का एप्लिकेशन अगर आपके पास है तो ठीक है इसके लिए आप एपडेबिट भी बनवा सकते हैं कि किसी कारण वश हमार पास यह नहीं रहा है इसके लबा फोटो को भी आधारगाट के दोनों साइट के होनी चाहिए इसके लबा रेसिप्ट पैमेंट ऑफ मेट थू चालान बेंक चाहिए आपके पास चालान की जोगी पर आपके आइडेंटिटीव मार्क्स हैं इसके अलावचों डीवी आपका 27 और 28 सारी को रखे जाएंगे साड़े नो से एक बज़े तक डीवी चलेंगे आपके यहां पर वैन्यू दिया है कि क्या है जगह वैन्यू का नाम दे दिया है यहां पर रेल्वे के लिए और इसके बाद यहां पर कहा गया है कि जो डीवी होगा उसके लिए जो आपको के लिए है जो ट्रेवल स्टेव और एडवाइस प्रपेर्ड़ा मतलब आप कम से कम 3-4 दिन के लिए आप प्रपेर्ड होकर आए डीवी से लिए क्योंकि 2-3 दिन का दिन लग सकता है क्योंकि पहले दिन डीवी होता है और दूसरे दिन मैडिकल होता है इसके लिए आप 2-3 दिन के लिए प्रपेर्ड होकर आए इसके बाद क्या है कुछ नहीं है चलिए यहां पर एक डेट दी है चार अपरेल को ब्लोग डेट दी गए जो भी किसी कारणबस 27 और 28 मार्च को नहीं आपाते हैं तो वह लोग चार तारीक को अपनी ब्लोग डेट पर जाकर अपना डेवी कर पा सकते हैं तो गैस थैंक्यू सो मच पर वाचिंग इस वीडियो इसकी जो टेलेग्राम पर MSR रेलवे पर इसकी पीडियो आपको अप्लोड कर दी जाएगी तो वहां से आप देख सकते हैं तैंक्यू सो मच पर वाचिंग इस वीडियो